Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग मेजर ऑफ dispersion चैप्टर में से quartile deviation सीखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हमने quartile deviation सीखा था लेकिन इंडिविजुअल सीरीज में। आज हम सीखेंगे discrete series में क्वार्टाइल को कैसे फाइंड आउट किया जाता है। तो सबसे पहले गाइस ये मैं बता चुकी हूँ कि क्वार्टाइल मीडियन की तरह ही होता है। जिस तरीके से मीडियन में हम लोग टू से डिवाइड करते हैं, क्वार्टाइल में हम फोर से डिवाइड करते हैं क्योंकि हम अपनी सीरीज को फोर पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, राइट। अब सबसे पहला, सबसे पहले Discrete Series होती क्या है? देखो, जिसमें आपको x यानी कि आपके डेटा के साथ उसकी फ्रिक्वेंसी गिवन होगी उसे हम Discrete Series कहते हैं। और इंडिविजुअल सीरीज कौन सी होती है? जिसमें हमें f गिवन नहीं होता, यानी कि फ्रिक्वेंसी नहीं होती। ये हमें देखकर पता चल जाएगा ये हमारी Discrete Series है। अब इसमें अगर हमें quartile deviation निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले जैसे मीडियन के समय पर हमें अपनी सीरीज को अरेंज करना होता है, यहाँ पे भी हमने अपनी सीरीज को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया, पहली चीज। दूसरी चीज, मीडियन के केस में हम क्या निकालते हैं? क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी CF। यहाँ पर भी हम CF निकालेंगे, बहुत इजी है निकालना। सबसे पहली टर्म हम यहाँ ले लेंगे, इसमें नेक्स्ट टर्म प्लस करते हुए जाएंगे तो सिक्स प्लस सेवनटीन कितना होगा आपका? Twenty three. Twenty three plus twenty nine कितना होगा? फिफ्टी टू। ये आ जाएगा गाइस नाइनटी, नाइनटी एंड वन हंड्रेड एंड फिफ्टीन। उसके बाद ये आएगा one twenty nine, one thirty eight and one thirty nine. It means इसका टोटल भी कितना है? वन थर्टी नाइन है। अब हमें क्वार्टाइल का फॉर्मूला तो पता ही है। क्वार्टाइल वन का बहुत ईजी होता है formula, n plus one divided by fourth item, ठीक है। तो एन ये हो गया। क्वार्टाइल थर्ड का फॉर्मूला क्या होता है? Three n plus one divided by fourth item, right. तो सबसे पहले हमें Q1 एंड Q3 निकालना है। तो Q1 हम इजीली निकाल सकते हैं गाइस। एन हमें पता है कितना है, वन थर्टी नाइन, समेशन जो आया हमारे फ्रीक्वेंसी का डिवाइडेड बाय फोर्थ आइटम। तो एक सौ चालीस को अगर चार से डिवाइड करें, थर्टी फिफ्थ आया हमारा। अब हमें थर्टी फिफ्थ को किस में देखना है? सी एफ में, उससे बड़े वाला टर्म या उतना। तो थर्टी फाइव तो है नहीं, लेकिन उससे बड़ा टर्म है फिफ्टी टू। अब इसके सिधाई में आ जाओ, ये किस में लाई कर रहा है? ट्वेंटी में। तो यानी कि हमारा क्वार्टाइल वन जो है वो कितना आया? ट्वेंटी। ठीक है, आसान था। इसी तरीके से अगर हमें क्वार्टाइल थ्री निकालना हो तो उसका फॉर्मूला थ्री एन प्लस वन होता है। तो three one thirty nine plus one divided by fourth item. तो फोर, थ्री को हमें मल्टीप्लाई करना है। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा? थर्टी फाइव ये आ गया आपका 105, ठीक है। अब हमें 105 देखना है, इसमें लाई करते हैं, तो इसके सामने वाला हो गया हमारा क्वार्टाइल 330, तो आपका Q1 आ जाएगा, Q3 आ जाएगा, लेकिन वो किस में से निकलेगा, X में से निकलेगा। चेक किसमें करना है, CF में। तो काफ़ी बार ये गलती हो जाती है कि हम चेक नहीं करते, हमारी जो टर्म आई होती है हम उसे ही क्वार्टाइल मान लेते, तो ऐसा नहीं करना, हमें चेक करके X में से उसे फाइंड आउट करना है, पहली चीज़। अब हमें क्या बोला है क्वेश्चन में निकालने को, अगर हमें बोला है इंटर क्वार्टाइल रेंज निकालो तो सिंपल है आपका Q3 आया था गाइस 30 और Q1 आया था 20, तो आंसर आ जाएगा आपका 10। इसके बाद अगर वो कहते हैं quartile deviation निकालो, तो जो ये आपका Q3 माइनस Q1 10 आया था, इसको 2 से डिवाइड कर दो तो 5 आ जाएगा quartile deviation. अगर ये कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ quartile deviation, तो उसका फॉर्मूला तो हमें पता ही है, Q3 minus Q1 divided by Q3 plus Q1, तो 30 minus 20 divided by 30 plus 20, ये आ गया 10 डिवाइडेड बाय 50, और अगर हम इसको काटें तो 0.2 आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से आप क्वार्टाइल को बहुत आसानी से निकाल सकते हो। बट येस, आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी है कि सबसे पहले अपनी सीरीज को सीरीज को अरेंज करना नहीं भूलना, दूसरा आपको CF ज़रूर निकालना है और जो भी टर्म आएगी उसको CF में ढूंढ कर सामने x में से फाइंड आउट करना है। बड़ा टर्म मिल जाए उसमें से लेके हमारे उसके सामने जो x होगा वही आपका क्वार्टाइल होगा, तो x में से क्वार्टाइल निकलेगा, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और अगर कोई भी दिक्कत होती है गाइस इंस्टाग्राम पर पिक शेयर कर सकते हो अपने क्वेश्चन की। और अगर वीडियो पसंद आई है और समझ आई है तो लाइक ज़रूर करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और येस चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.